हेलो, नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस youtube channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है सूचकांक, जिसको हम रैंकिंग कहते हैं 2022। तो जितने भी इंपॉर्टेंट रैंकिंग है, सूचकांक है 2022 के, उसके सारे क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक बात और कहना चाहेंगे कि यदि अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्द से जल्द जो है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला प्रश्न क्या है इसके अंदर में। तो देखिए यहाँ पर जो पहला प्रश्न है वह है मॉर्निंग कंसल्ट सर्वे द्वारा विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता की सूची में नरेंद्र मोदी जी को किस रेटिंग के साथ शीर्ष स्थान पर रखा गया है। तो वो रेटिंग बताना है जिसके अनुसार उनको शीर्ष स्थान पर रखा गया है। तो इस सूचकांक में उनको शीर्ष स्थान जो है वो दिया गया है। रेटिंग आपको यहाँ पर बताना है कि कितनी रेटिंग के साथ में वो जो है पहले स्थान पर है। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा 71% उनको रेटिंग दी गई है, ठीक है, और वो पहले स्थान पर है। देखिए सर्वेक्षण में टॉप जो 10 अप्रूवल रेटिंग वाले नेता है उसमें नरेंद्र मोदी भारत जो है वो 71% के साथ में पहले स्थान पर है। दूसरे स्थान पर है लोपेज ओब्राडोर मेक्सिको के छियासठ परसेंट के साथ में, ठीक है, रेटिंग के साथ में। फिर है मारियो द्रागी इटली के 60% के साथ में, और फिर चौथे स्थान पर है फुजियो किशिदा जापान के 48% के साथ में, ठीक है। ये इनकी रेटिंग है, इनके अनुसार जो है वो ये पहले दूसरे तीसरे स्थान पर है। दूसरा प्रश्न है 2022 राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार प्रजनन दर 2.2% से घटकर हो गई है। तो आपको बताना है कितनी हो गई है, ठीक है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा 2%, ठीक है। कितने हो गई है? 2%, 2.2% से घटकर सिर्फ 2% जो है वो रह गई है, ठीक है। तो याद रखिएगा। और इसमें जो शीर्ष जो भारत के तीन राज्य हैं उसमें बिहार है, मेघालय है और उत्तर प्रदेश है, ठीक है। तीसरा प्रश्न है कि वर्तमान 2022 में जारी वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? अक्सर पूछे जाने वाला जो है वो सूचकांक है कि वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2022 में भारत का कौन सा स्थान है। तो भारत का जो स्थान है वो है 121वां। तो सही ऑप्शन क्या है? 121 जो है वो भारत का स्थान है, ठीक है। विकास सतत रिपोर्ट, ठीक है, वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2022 के अंदर में। देखिए हाल ही में वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2022 जारी की गई। इस रिपोर्ट में एक देश जो थे वो शामिल थे और भारत को यहाँ पर जो है वो 121वां स्थान जो है वो प्राप्त हुआ। यह वर्ष 2020 में 117वां था और 2021 में 120वां स्थान था, जो कि अब बढ़कर 121वां हो गया है। तो याद रखिएगा, ठीक है।
चौथा प्रश्न कि विश्व खुशहाली सूचकांक 2022, जिसको हम वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2022 के नाम से जानते हैं, तो याद रखिएगा ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। खुशहाली सूचकांक के अनुसार खुशहाल देशों की सूची में भारत कौन से स्थान पर है? तो भारत कौन से स्थान पर है? यहाँ पर, यहाँ पर है भारत 136वें स्थान पर, 136वें स्थान पर है भारत। ध्यान रखिएगा वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स के अंदर भारत 136वें स्थान पर है, ठीक है। देखिए रिपोर्ट जो है वो संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी की जाती है। कुल 146 देश थे इसके अंदर में। प्रथम स्थान पर जो देश रहा वो था फिनलैंड और भारत का स्थान है 136वां। तो याद रखिएगा भारत जो है वो 136वें स्थान पर था 146वें देश के अंदर में, ठीक है। पांचवा प्रश्न है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला? तो ग्लोबल पावर इंडेक्स के अंदर जो 2022 है उसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो यहाँ पर आपको बताना है। तो भारत जो था चौथे स्थान पर था। कौन से स्थान पर था? भारत जो था चौथे स्थान पर रहा। देखिए ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में देशों को उनकी संभावित सैन्य ताकत के आधार पर रैंकिंग दी जाती है। इस इंडेक्स में 2022 में कुल 142 देशों को शामिल किया गया और टॉप जो थे चार देश वो कौन-कौन से हैं? तो वो है अमेरिका, रूस, चीन और फिर भारत, ठीक है। उनके सैन्य ताकत के आधार पर जो है उनको रैंकिंग दी जाती है। छठवां प्रश्न है कि विश्व प्रेस सूच स्वतंत्रता सूचकांक 2022 के अनुसार भारत कौन से स्थान पर रहा है? ये एक आईएमपी है, ठीक है, ये अक्सर एग्जाम में जो है वो पूछा जाता है, तो इसको नोट डाउन कर लीजिएगा और इसको याद भी कर लीजिएगा कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 के अनुसार भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो भारत जो है वो 150वें स्थान पर रहा है। कौन से स्थान पर? 150वें स्थान पर। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक का 20वां संस्करण जो है वो प्रकाशित किया गया और इसके अंदर 180 देश शामिल थे, जिसमें भारत का स्थान था 150वां। तो ध्यान रखिएगा। सातवां प्रश्न है कि पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 की सूची में कौन से देश दुनिया के सबसे स्थायी देश के रूप में पहले स्थान पर आया? तो पर्यावरण प्रदर-, प्रदर्शन सूचकांक में कौन सा देश है जो स्थायी देश के रूप में सबसे पहले स्थान पर रहा? तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा डेनमार्क। डेनमार्क जो है इसमें प्रथम स्थान पर रहा। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत 180 देशों की सूची में सबसे निचले पायदान मतलब 180वें स्थान पर रहा। देखिए ये जो है ना रैंकिंग, इसके खिलाफ भारत ने जो है वो आपत्ति जताई है कि ये रैंकिंग में हमको जो है वो लास्ट में क्यों दिया गया है, मतलब इसके ऊपर में आपत्ति जताया गया है, ठीक है। यह सूचकांक जो है वो येल विश्वविद्यालय अमेरिका और कोलंबिया विश्वविद्यालय द्वारा जो है वो जारी किया जाता है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा ये प्रश्न को।
<coughs> सॉरी, इस सूचकांक में 11 विभिन्न मुद्दों से संबंधित श्रेणियों और 40 प्रदर्शन संकेतों के आधार पर जो है वो जो क्या किया जाता है, तय किया जाता है रैंकिंग। आठवां प्रश्न है कि वार्षिक विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2022 के तहत भारत ने एशियाई अर्थव्यवस्थाओं में सबसे तेज वृद्धि की है। इसमें भारत को किस स्थान पर रखा गया है? तो भारत जो है वो सैंतीसवें स्थान पर रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, भारत जो है वो सैंतीसवें स्थान पर रहा है। तो विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2022 प्रथम स्थान जो है वो स्विट्जरलैंड का रहा है। भारत जो है वो सैंतीसवें नंबर पर रहा है। सबसे अधिक वृद्धि भारत ने की है, तिरालीसवें स्थान से वो सैंतीसवें स्थान पर जो है वो आया है, ठीक है। नवा प्रश्न है कि M three M global rich list 2022 report के अनुसार एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति आप सभी को मालूम है कि मुकेश अंबानी बने हैं। तो मुकेश अंबानी जो है वो एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं और एलन मस्क जो है वो दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं, ठीक है। दसवां प्रश्न है कि वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा ease of doing business ranking 2022 के अनुसार किस राज्य को टॉप पर रखा गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईएमपी टिक लगा लीजिएगा और याद रखिएगा, भूलिएगा मत इसको, ठीक है। तो दसवां जो प्रश्न है, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा ease of doing business ranking 2022 के अनुसार किस राज्य को जो है वो टॉप पर रखा गया है? तो यहाँ पर जो टॉप पर है वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश को जो है टॉप पर रखा गया है। तो वाणिज्य रिपोर्ट के अनुसार जो है वो उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी टॉप थ्री राज्य हैं आंध्र प्रदेश, गुजरात और तेलंगाना। तो याद रखना है इसको। ग्यारहवां प्रश्न है कि 2022 में आयोजित ईट राइट चैलेंज कार्यक्रम की रैंकिंग में देश के किस शहर को प्रथम स्थान मिला? तो ईट राइट चैलेंज में जो है वो कौन से शहर को जो है वो प्रथम स्थान जो है वो दिया गया? तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है इंदौर। इंदौर को जो है वो प्रथम जो है वो शहर का स्थान दिया गया है। तो रिपोर्ट के तहत 75 शहरों और जिलों को विजेता चुना गया। पंजीकृत शहर थे 188, जिसके अनुसार प्रथम स्थान पर रहा इंदौर, मध्य प्रदेश। बारहवां प्रश्न है कि 2022 के लिए हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? तो हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2022 में भारत को जो है वो सतासीवां, एट्टी सेवनवां स्थान जो है वो दिया गया है। ये पासपोर्ट के ताकत के अनुसार जो है दिया जाता है। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 शीर्ष देश में जो है वो जापान रहा। भारत जो है वो सतासीवां स्थान रखता है इसमें। कुल जो थे वो एक सौ निन्यानवे पासपोर्ट वाले देशों को जो है शामिल किया गया था, जिसमें भारत की रैंकिंग है सैतालीस, सॉरी एटी सेवन, सतासीवां, ठीक है। तो याद रखिएगा, पासपोर्ट की ताकत के अनुसार इनको दिया जाता है।
दुनिया के सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट जो है वो वो है जापान, सिंगापुर, दक्षिण कोरिया, जर्मनी, स्पेन, फिनलैंड, ठीक है, इटली, लक्समबर्ग जो है, ये जो है वो ऑस्ट्रिया, डेनमार्क, ये ताकतवर जो है वो इनके पासपोर्ट होते हैं, ठीक है। तेरहवां प्रश्न है कि हाल ही में वैश्विक शांति सूचकांक, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो भारत कौन से स्थान पर रहा? भारत 135वें स्थान पर रहा। याद रखिएगा इसको कि वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत तीन पायदान ऊपर चढ़ा। भारत को एक देशों की सूची में 135वां स्थान जो है वो मिला है। सूचकांक में भारत को शांति के मामले में निम्न वर्ग में रखा गया। घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष, समाज में सुरक्षा और सैन्यीकरण सहित तेईस मापदंडों के आधार पर देशों को मूल्यांकन जो है वो किया जाता है। तो भारत का स्थान है एक याद रखिएगा। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022 में भारत विश्व में कौन से स्थान पर रहा? तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022 ये भी एक इंपॉर्टेंट इंडेक्स है तो इसको भी याद रखिएगा, भारत 135वें स्थान पर रहा है यहाँ पर भी। विश्व आर्थिक मंच जो है वो जारी करता है ये रिपोर्ट, कुल 146 देश थे, प्रथम स्थान जो है वो आइसलैंड का रहा और भारत 135वें स्थान पर रहा। पंद्रहवां प्रश्न प्रश्न है QS best student cities ranking 2022-23 में छात्रों के रहने के लिए सर्वश्रेष्ठ शहर कौन सा है? तो सात छात्रों को रहने के लिए सर्वश्रेष्ठ शहर जो है वो है लंदन, यूके। ठीक है, याद रखिएगा। टाइम्स पत्रिका 2022 द्वारा विश्व के सर्वश्रेष्ठ स्थानों की सूची में भारत के किन दो शहरों को चुना गया है? तो भारत के कौन से दो शहर हैं जिनको चुना गया है? तो भारत का अहमदाबाद और केरल, इसको जो है वो चुना गया है। टाइम्स पत्रिका ने वर्ष 2022 में विश्व के सर्वश्रेष्ठ स्थानों की सूची में भारत के शहर अहमदाबाद और केरल को जो है वो शामिल किया है। इन दोनों स्थानों को घूमने फिरने के लिए 50 असाधारण स्थलों के रूप में चुना गया है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में भारत को कौन से स्थान पर जो है वो रखा गया है या इनको कौन सा स्थान जो है वो दिया गया है? तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है 43वें स्थान पर जो है वो भारत रहा है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक के अंदर में। और रैंकिंग जो है शीर्ष देश है संयुक्त राज्य अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम और जर्मनी, तो याद रखिएगा। अठारहवां प्रश्न है कि we dams की डेमोक्रेसी इंडेक्स रिपोर्ट 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को जो है वो कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को 93वां स्थान, तिरानवेवा स्थान जो है वो प्राप्त हुआ है। कुल देश थे 179 देश, जिसके अंदर में प्रथम जो है वो है स्वीडन, भारत है तिरानवे स्थान पर और शीर्ष पाँच देश है स्वीडन, डेनमार्क, नॉर्वे, कोस्टारिका और न्यूजीलैंड। ठीक है, तो ये शीर्ष पाँच देश हैं।
Hurun richest self made women in the world 2022 की रिपोर्ट के अनुसार भारत की सबसे अमीर महिला कौन बनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत की सबसे अमीर महिला अपने खुद के दम पर जो बनी है वो है फाल्गुनी नायर। फाल्गुनी नायर जो है वो 2022 Hurun richest self made women in the world में पहले स्थान पर है भारत में। भारत की सबसे अमीर जो है वो महिला है फाल्गुनी नायर। और ये जो नायिका आपने सुना होगा ना, नायिका, नायिका की फाउंडेशन और सीईओ है फाल्गुनी नायर। खुद के दम पर भारत की सबसे अमीर महिला जो है वो ये बन गई है फाल्गुनी नायर। नेक्स्ट प्रश्न है कि टाइम आउट 2022 इंडेक्स के अनुसार दुनिया का सर्वश्रेष्ठ शहर कौन सा है? तो दुनिया का सर्वश्रेष्ठ शहर जो है वो आपको बताना है कि कौन सा है। चलिए इसको जो है वो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताएँगे कि वो कौन सा शहर है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। इक्कीसवां प्रश्न है कि कौन सा संस्थान विभाग हर साल लागत मुद्रास्फीति सूचकांक जारी करता है? तो कौन जो है वो हर साल लागत मुद्रा स्फीति सूचकांक जो है वो जारी करता है? तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड। ये हर साल जो है वो जारी करता है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड मतलब कि central board of direct taxes, जिसको सीबीडीटी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, हाल ही में 2022 में जारी किस सूचकांक में भारत को 135वें स्थान पर रखा गया है? तो भारत को कौन से सूचकांक में 135वें स्थान पर रखा है? अभी ऊपर हमने पढ़ा, तो वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक, ठीक है, इसमें जो है 135वें स्थान पर है। वैश्विक वैश्विक लिवेबिलिटी सूचकांक 2022 के अनुसार दुनिया में रहने योग्य अच्छे शहरों की सूची में कौन सा शहर टॉप पर रहा है? तो आपको बताना है कि रहने योग्य अच्छे शहर में जो है वो कौन सा शहर है दुनिया का जो रहने लायक टॉप पर रहा है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है वियना। वियना जो है वो टॉप पर रहा है। ठीक है, वियना इस रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर रहा है। इसके बाद कोपेनहेगन दूसरे स्थान पर रहा है। ये we, Vienna जो है वो ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रिया का जो है वो शहर है। चौबीसवां प्रश्न है कि विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021-22 के अनुसार दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी है? तो आपको बताना है कि दुनिया के सबसे प्रदूषित राजधानी जो है वो कौन सी है। तो यहाँ पर सही आंसर है वो है दिल्ली, भारत। रिपोर्ट जारी जो करता है वो करता है स्विस संगठन आईक्यू एयर। प्रथम स्थान पर दिल्ली है, द्वितीय स्थान पर ढाका बांग्लादेश है। ठीक है, तो याद रखिएगा।
इसके बाद है वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को बारहवां स्थान जो है वो दिया गया है, ठीक है। Institute for economics and peace द्वारा जो है वो जारी किया जाता है। कुल देश से एक प्रथम स्थान है अफ़गानिस्तान का और भारत का स्थान जो है वो बारहवां स्थान है इसके अंदर में, ठीक है। तो ये हो गए आपके 25 जो है वो इंडेक्स सूचकांक से संबंधित प्रश्न, रैंकिंग से संबंधित प्रश्न। यहाँ से एक से दो नंबर के प्रश्न जो है वो अक्सर एग्जामों में पूछे जाते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।